तो अगला जो टॉपिक है उसका नाम है combination of lenses. मान लो कि आपने दो लेंस को कंबाइन करके रखा हुआ है, एक के बाद एक दो लेंस को रखा हुआ है, कॉन्टैक्ट में रखा हुआ है। अच्छा, इसमें जो कॉम्बिनेशन है वो इस टाइप से है कि दोनों लेंस को हमने एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में रखा हुआ है। इस तरीके से मान लो दो लेंस है और दोनों को हमने एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में रख दिए। पहले लेंस की फोकल लेंथ है एफ वन, दूसरे लेंस की फोकल लेंथ है एफ टू। यहाँ पे कहीं पे ऑब्जेक्ट रखा है। अब जब इस केस को स्टडी करोगे तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक लेंस का काम देखना पड़ेगा कि पहला लेंस कैसे काम कर रहा है। उसके बाद में फिर पहला लेंस जो इमेज बना देगा उसको हम सेकंड लेंस के लिए ऑब्जेक्ट मान के फिर आगे वाली कैलकुलेशन करेंगे, है ना। तो अभी मैं क्या मान के चल रहा हूँ कि सिर्फ और सिर्फ पहला लेंस ही यहाँ पे रखा हुआ है, दूसरा लेंस है ही नहीं, इसी पे फोकस करना है पूरा। दूसरा लेंस आप मान लो कि इनविजिबल है, है ही नहीं है, एक तरह से रखा हुआ ही नहीं है। तो इसके ऊपर लाइट रे इंसिडेंट होंगी। एक लाइट रे मैं ऑप्टिकल सेंटर पे इंसिडेंट करता हूँ, इसके जो भी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे इंसिडेंट होती है वो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास हो जाती है। पहली वाली लाइट रे सीधी निकल गई। एक और लाइट रे लेते हैं, उसको यहाँ पे कहीं पे इंसिडेंट कर देते हैं। अब क्योंकि ये कन्वर्जिंग लेंस है, यानी कि कॉन्वेक्स लेंस है, तो ये लाइट रे को हमेशा towards the principal axis bend करेगा, है ना। तो ये सीधी जाने की बजाय प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ बेंड होगी, क्योंकि ये कन्वर्जिंग लेंस है, तो ये इसको प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ बेंड करेगा और यहाँ पे जाके ये पहले वाले लाइट रे को इंटरसेक्ट करेगी। तो यहाँ पे इमेज बनेगी I one. इसको I one इसलिए बोला है क्योंकि ये पहले लेंस ने जो इमेज बनाई है वो है, और ये फाइनल इमेज नहीं है अभी। फाइनल इमेज कब बनेगी, जब सेकंड लेंस इमेज बनाएगा, वो फाइनल होगी। पहला जो लेंस है उसके सामने ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है, सपोज करो you distance पे, और जो इमेज बन रही है वो कोई we one distance पे बन रही है। तो पहले लेंस के लिए अगर मैं lens formula अप्लाई करूँ तो मैं लिख सकता हूँ one by F one equals to one by V one minus one by U. ये पहली इक्वेशन अपने पास आ गई, सिंपल है एकदम, ठीक है। पहले लेंस के लिए हमने lens formula अप्लाई कर दिया, ठीक है। अब ये वाली जो लाइट रे है, देखो एक दूसरा जो लेंस है ना, इसके ऊपर दो लाइट रे इंसिडेंट हो रही है, ध्यान से देखो इधर। एक तो ये वाली लाइट रे आ रही है आगे जाके, इसके ऊपर इंसिडेंट हो रही है, एक ये वाली लाइट रे आ रही है, दो लाइट रे आ रही है। ये वाले जो लाइट रे ये तो ऑप्टिकल सेंटर पे ही आ रही है एक तरह से, तो ऑप्टिकल सेंटर पे आने वाली लाइट रे तो बिना डेविएशन स्ट्रेट पास हो जाती है, तो ये तो सीधी चली जाएगी। दूसरे लेंस के ऊपर एक लाइट रे तो ये आ रही थी, तो ये तो ऑप्टिकल सेंटर पे आ रही है, ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है, इसलिए ये सीधी चली जाएगी। लेकिन ये वाली जो लाइट रे है, क्योंकि ये कौन से लेंस पे आ रही है, कन्वर्जिंग लेंस पे आ रही है, तो ये कन्वर्जिंग लेंस क्या करेगा, इसको प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ बैंड कर देगा। तो कुछ तो इस लाइट रे को पहले लेंस ने बैंड किया था और कुछ ये वाला लेंस बैंड करेगा। तो यहाँ पे जब ये पहुंचेगी लाइट रे, तो ये लेंस इसको प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ बैंड करेगा, तो ये आगे जाके इस तरीके से पहले वाली लाइट रे को, इस वाली लाइट रे को यहाँ पे इंटरसेक्ट कर जाएगी, यहाँ पे बनेगी फाइनल इमेज। मतलब सेकंड लेंस यहाँ पे इमेज बना रहा है। अब सेकंड लेंस के लिए जो इमेज की डिस्टेंस है उसको वी लिख देता हूँ।
ठीक है, एक चीज सोच के बताओ कि सेकंड लेंस के लिए ऑब्जेक्ट कौन है? सेकंड लेंस के लिए ऑब्जेक्ट कौन है? भाई सेकंड लेंस के लिए ऑब्जेक्ट वो है जिसकी इमेज इसने यहाँ पे बनाई है। किसकी इमेज बनाई है? I one की इमेज यहाँ पे बनाई है। I one की इमेज क्यों बोल रहा हूँ मैं? क्योंकि अगर सेकंड लेंस नहीं होता तो इमेज कहाँ बन रही होती? I one पे बन रही होती। सेकंड लेंस बीच में आ गया तभी तो I one पे बनी हुई इमेज शिफ्ट हो गई आई के ऊपर। इसका मतलब ये है कि सेकंड लेंस क्या कर रहा है, I one पे बनी हुई इमेज को आई पे शिफ्ट कर रहा है, तो इसके लिए वो ऑब्जेक्ट है और ये इसकी इमेज है। ठीक है, इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। तो सेकंड लेंस के लिए अगर मैं lens formula अप्लाई करूं तो one upon F two equals to क्या आएगा, one upon V minus one upon U. U की जगह क्या लिखना है, यू का मतलब है सेकंड लेंस से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, ये कितनी है, we one. ये दूसरी इक्वेशन अपने पास आ गई। बात समझ में आई क्या? तो ये दो इक्वेशन अपने पास हैं। अब बीच में ये जो इंटरमीडिएट इमेज बनी थी, मतलब बीच में पहले लेंस ने जो इमेज बनाई थी फिर उसकी इमेज को शिफ्ट कर दिया था सेकंड लेंस ने, तो इसमें बीच में बनी हुई इमेज से हमको कोई लेना देना नहीं है। हमको ये मतलब है कि दोनों लेंस के सामने कितना डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट रखा और कितना डिस्टेंस पे फाइनल इमेज बन रही है। बीच में कहीं भी इमेज बने, है ना, तो उससे हमको मतलब नहीं है। इसलिए हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन से क्या करेंगे, we one वाले टर्म को हटा देंगे। We one क्या है, distance of the I one from the lens L one, जो पहला लेंस है उससे डिस्टेंस थी ये, तो we one वाले टर्म को हटाना है यहाँ पे, क्योंकि हमको you we और जो एफ वन एफ टू है इनसे मतलब है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर रहा हूँ। ऐड करूंगा, देखो वन बाई we one और minus one by V one, ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो जैसे मैंने दोनों इक्वेशंस को ऐड किया बाई इक्वेशन वन प्लस टू किया, तो हमने क्या देखा, दोनों इक्वेशंस को अगर आप ऐड कर रहे हो तो one by F one plus one by F two किसके बराबर आएगा, one by V minus one by U के बराबर आएगा। आ गई बात समझ में? मुझे ये फाइंड करना है कि इन दोनों लेंस की इफेक्टिव पावर कितनी होगी, इफेक्टिव फोकल लेंथ कितनी होगी। तो इसके लिए मैं एक काम करता हूँ, मान लो कि मैं इन दोनों को रिप्लेस कर देता किसी ऐसे लेंस से जो इनके बराबर काम कर रहा होता। एक बार इमेजिन करते हैं कि ये वो लेंस है जो इन दोनों के बराबर अकेला ही लाइट रे को बैंड कर पाता है, कितना, जितना इन दोनों ने मिलकर बैंड किया। यहाँ पे ऑब्जेक्ट को you distance पे रखा है, मैं इसके सामने भी ऑब्जेक्ट को you distance पे रख दूंगा। फाइनल इमेज we distance पे बन रही है तो ये भी we distance पे फाइनल इमेज बना देगा। मतलब लाइट रे जैसे जाएंगी इसके ऊपर और ये उसको बैंड करके इस तरीके से फाइनल इमेज कहाँ बना देगा, यहाँ पे बना देगा। तो ये इन दोनों का इक्विवेलेंट लेंस बोला जा सकता है ना। फिर इक्विवेलेंट लेंस का मतलब क्या है, इक्विवेलेंट लेंस का मतलब है जो इन दोनों के बराबर अकेला काम कर दे। दोनों ने मिलकर लाइट रे को कितना बैंड किया, इतना बैंड किया कि फाइनल इमेज कहाँ पे बन गई, we distance पे बन गई। तो इसने भी वही काम कर दिया। तो ये इन दोनों का इक्विवेलेंट लेंस है। तो इस लेंस के लिए आप lens formula अप्लाई करो, क्या लिखोगे इसके लिए, इसके लिए लिखा जाएगा one by F equals to one by V minus one by U लिखोगे। समझ में आ रहा है क्या?
अब एक इक्वेशन तो अपने पास ये है, इसको थर्ड इक्वेशन नाम दे देता हूँ, इसको फोर्थ इक्वेशन बोल देता हूँ। अब दोनों इक्वेशंस में देखो राइट हैंड साइड क्या है, बराबर है क्या? अगर राइट हैंड साइड बराबर होगी तो लेफ्ट हैंड साइड भी बराबर होगी। इसका मतलब वन बाई एफ यानी effective focal length of the equivalent lens is equals to one by F one plus one by F two. ये अपने पास फाइनल आंसर आ गया। हमने दो लेंस के लिए कैलकुलेशन करी तो फॉर्मूला क्या बना, one by F equals to one by F one plus one by F two. अब मान लो मैं तीन लेंस यूज करता, फॉर्मूला क्या बनता बताओ? इसी तरीके से आप कैलकुलेशन करते हैं और फाइनली जो आंसर आता वो आता one by F one plus one by F two plus one by F three. Format समझ में आ गया होगा फॉर्मूले का। तो जितने भी लेंस आप यूज कर लो, चार यूज कर लो, पांच यूज कर लो, जितने भी लेंस आप यूज करोगे सबकी जो फोकल लेंथ है उसका रेसिप्रोकल लेना, आपको उल्टा करना है और उल्टा करके सबको ऐड कर देना, वो वन बाई एफ के बराबर आएगा। ठीक है, इसी फॉर्मूले को हम पावर के टर्म्स में लिख सकते हैं, क्योंकि हमको पता है वन बाई एफ ही पावर होता है। Power of the lens equals to क्या होता है, वन बाई फोकल लेंथ। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं पी लिख सकता हूँ, इसको मैं पी वन लिख देता हूँ, इसको मैं पी टू लिख देता हूँ। पी वन और पी टू का मतलब क्या है, पहले और दूसरे लेंस की पावर, और पी का मतलब क्या है, effective power of the combination. तो ये अपने पास में दो फॉर्मूले आ गए, ये दो ही फॉर्मूले याद करने हैं। अब इसमें अलग-अलग बहुत सारे केस हो सकते हैं। कौन-कौन से केस हो सकते हैं? हो सकता है कि इन दोनों लेंस में से कोई एक लेंस कॉन्वेक्स हो, एक लेंस कॉन्केव हो। तो आपको फॉर्मूले भी, फॉर्मूला तो यही यूज करना है, लेकिन चेंज क्या करना है उसमें, थोड़ा सा उसमें चेंज ये करना है कि जो कॉन्वेक्स लेंस होगा उसकी फोकल लेंथ को तो क्या लेना है, पॉजिटिव, और जो कॉन्केव लेंस आप यूज करोगे उसके लिए फोकल लेंथ क्या लेनी है, नेगेटिव। ठीक है, फॉर्मूला यही रहेगा, बस आपको वैल्यूज जब पुट करनी है तो सिंबल के साथ में पुट करनी है। अगर सॉल्व करने पे वन बाई एफ की वैल्यू पॉजिटिव आ जाए तो इसका मतलब वो जो कॉम्बिनेशन है वो एक कॉन्वेक्स या कन्वर्जिंग लेंस की तरह बिहेव करेगा, और सॉल्व करने पे वन बाई एफ की वैल्यू अगर नेगेटिव आ जाए, भी एफ वन एफ टू की वैल्यू आप सिंबल के साथ पुट करोगे, कॉन्केव लेंस के लिए नेगेटिव वैल्यू पुट करोगे, कॉन्वेक्स के लिए पॉजिटिव वैल्यू, तो आंसर पॉजिटिव भी आ सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है, वो डिपेंड करेगा एफ वन एफ टू की वैल्यूज के ऊपर। तो एफ अगर नेगेटिव आ गया तो इसका मतलब क्या है, एफ की वैल्यू नेगेटिव आने का मतलब क्या है कि वो जो कॉम्बिनेशन है वो एक कॉन्केव लेंस या डाइवर्जिंग लेंस की तरह बिहेव करेगा। किसकी तरह बिहेव करेगा, एक डाइवर्जिंग लेंस या कॉन्केव लेंस की तरह कॉम्बिनेशन बिहेव कर रहा होगा। ठीक है, तो ये इसका कंक्लूजन निकला एक तरह से। दो फॉर्मूले याद करने हैं बस। ठीक है, देख लो इसमें अगर कोई डाउट हो तो। इसमें आपको अलग अलग केस बताएं, जैसे एक कॉन्वेक्स है, कॉन्केव है। ये भी हो सकता है कि दोनों कॉन्वेक्स हो, बराबर फोकल लेंथ के हो, हो सकता है दोनों कॉन्केव हो, बराबर फोकल लेंथ को। ये भी हो सकता है एक कॉन्वेक्स हो और एक कॉन्केव हो, दोनों की फोकल लेंथ बराबर हो, तो वन बाई एफ क्या आएगा, जीरो। कैसे? क्योंकि अगर एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव है, फोकल लेंथ बराबर है, तो वन बाई एफ वन एक के लिए आप एफ पॉजिटिव लोगे, एक के लिए नेगेटिव, और एफ वन एफ टू की वैल्यू बराबर है तो one by F one minus one by F two, क्योंकि एक जैसे मान लो सेकंड वाला लेंस कॉन्केव है तो माइनस लगाओगे यहाँ बीच में सिंबल, क्योंकि एफ टू नेगेटिव होगा, और एफ वन एफ टू बराबर होने की वजह से आंसर क्या आएगा, zero. One by F zero आने का मतलब है एफ की वैल्यू क्या आ गई, इनफाइनाइट।
मतलब वो जो कॉम्बिनेशन है वो एक इनफाइनाइट फोकल लेंथ के लेंस की तरह बिहेव करेगा। या आपको पूछा जाए कि उसकी पावर कितनी हो जाएगी, तो पावर हो जाएगी जीरो। अगर कॉन्वेक्स लेंस है उसकी पावर पॉजिटिव लेंगे, कॉन्केव लेंस है उसकी पावर नेगेटिव लेंगे, आंसर जीरो आ जाएगा। तो इसका मतलब पावर जीरो है। जीरो पावर का लेंस है, इसका मतलब क्या है, वो लाइट रे को बेंड ही नहीं करेगा। मतलब आपने दो अगर ऐसे लेंस काम में ले लिए जिनकी फोकल लेंथ बराबर है, लेकिन एक कॉन्वेक्स है और एक कॉन्केव है, तो जैसे उसको कंबाइन करके रखोगे ना तो वो सिस्टम अब किसी भी लेंस की तरह काम नहीं करेगा, मतलब वो लाइट रेज को बेंड ही नहीं करेगा, क्योंकि दोनों आपस में कैंसिल कर देंगे एक दूसरे का इफेक्ट। एक तो कन्वर्ज करता है और एक डाइवर्ज करता है, तो दोनों का मिला जुला असर क्या निकलेगा कि ना तो लाइट रेज कन्वर्ज होंगी ना डाइवर्ज होंगी।